तो यार आज मैं आपको बहुत लैपटाप बताने वाला हूँ जो कि 2021 में आपके लिए बहुत गूट डिटील होने वाले है प्लस मैं आपको कहा देना चाहता हूँ कई लैपटाप अभी लाँच हो गया है कही उन्ने अभी लाँच होना है बट मैं उसकी डेट वगर आपको बता दूगो तो start करते हैं, अगर आपका budget 90,000 से लेके, अगर आपको budget 2,00,000 है, अज हम इस budget range की बात करेंगे, तो यार, अगर आपका budget 90,000 से लेके, 1,10,000 हो जाता है, इस budget range में, आपको 3 laptop देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ज्यादा loaded है, मैं बात करूँ, HP Omen की end में बात करूँ, ASUS ROG X-Trix की end में बात करूँ, ASUS ROG X-Trix की, ये तीनों laptop आपको बहुत तगड़े मिल जाते हैं, in 2021 में, plus मैं आपको कहा देना जाता हूं कि HP Omen का नया version launch होने वाला है, end मैं बात करूँ, ASUS ROG X-Trix की, इसके भी आपको नया वेरिट देखने को मिलने वाले हैं, 2021 में, जो कि launch हो जेंगे, March जा April के मन्थ में, ठीक है, अगर आप लेना जाते हैं, तो दो मन्थ आप वेट कर सकते है अगर मैं बात करूँ, ASUS ROG X-Trix G14 की, इसके भी आपको नया वेरिट देखने को मिलने वाले हैं, जो कि आपको Ryzen 9 परसेसर के साथ देखने को मिलने वाले हैं, अगर आपने laptop को लेना है, तो मैं आपको recommend करना चाहता हूं, सिर्फ आप 3-4 मन्थ जो है, वेट कर लो, ये 3 ल आपने like video editing करने है, photo editing करने है, उसके साथ सा, तो यार अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना है, video editing करने है, photo editing करने है, programming करने है, coding करने है, animation करने है, last stream करने है, gaming last stream करने है, आप सभी के लिए, ये 3 लैप्टॉप जो है, वो perfect deal होने वाले हैं, अगर आपका budget 90 ताहूं से ले वालाग 15,000 हो जाता है, इस budget range में, मैं आपको 5 laptop बताऊंगा, जो की सच में बहुत तगड़े होने वाले हैं, बात कहते हैं, नमबो 5 की, नमबो 5 पर यार मैंने रखा है, Acer predator को, अगर इस laptop की बात करूँ, ये 16 GB RAM के साथ मिलता, आपको 8 X graphic card मिल जागा, 144 refresher के साथ इसकी display देखने को मिल जाती है, तो भई, अगर आपने 4K वीडियो एक्टिंग करने है, गेमिंग करने है, लाफ स्ट्रिम करने है, जब कोई भी heavy software यूज़ करना है, ये laptop भी आपके लिए perfect हो सकता है, नमबो 4 की बात करूँ, नमबो 4 पर रखा है, आपको राइजन 7 भी देखने क मिल जाएगा, तो यार अगर आपने भी इस पर भी गेमिंग करने है, लाफ स्ट्रिम करने है, कोई भी heavy software यूज़ करना है, आप easily normally कर सकतो, प्लस इसके budget range की बात करूँ, आपको एक लाख 20,000 से भी कम प्राइस रेंज में, असूस तफ गेमिंग के 15 देखने को मिल जागा, आगे बात करते हैं, नम्बो थ्री की, नम्बो थ्री पर यार मैंने रखा Microsoft Surface Book 3 को, यार अगर आपको टू इन वान लेप्टाप चाहिए, जागर आपको एक classic design चाहिए, ये laptop आपके लिए perfect deal हो जगता, अगर आपने traveling करने, अगर आपको office work के लिए चाहिए, बहुत configuration तक भी देखने को मिल जाएगा, जो की बहुत अगड़ा होने पाला उसके अपर तो को प्रसांसरीन ही देखने को मिलता है, अभी आगे बात करते है, नम्बो टू की, नम्बो टू पर यार मैंने रखा हसूस Zenbook Duo को अगर इस laptop की बात करूं, तो यार ये laptop में आपको dual display दे जाता है, प्लस इसमें आपको मतलब इसका बिल्ड को RTS का design है, वो भी बहुत अपर देखने को मिल जाएगा, उसके बाद हम बात करते है, नम्बो वान की नम्बो वान पर यार मैंने रखी है, HP Spectre X 360 अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले, ये touch screen है, 4K display देखने को मिल जाते प्लस ये 360 डिगरी पूरा open हो जाता है, बैस्ट आफ और क्रेटर के लिए, बैस्ट आफ और developers के लिए ठीक है, तो यार अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिए, तो भी अगर आपका budget वान लाक से लेके, अगर आपका budget वान लाक 15,000 हो जाता है, इस budget रेंज में आप पांचो से लेके, दो लाक हो जाता है, इस budget range की बात कर लेती है, तो भई अगर आपका budget वान लाक से लेके, दो लाक हो जाता है, इस budget range में भी मैं आपको पांच-छे laptop बता सकता हूँ, मैं आपको ज्यादा डीपली नहीं बताऊंगा, मैं उनके नाम बता देता हूँ, सबसे बहले बात करते हैं, नमबो फाइब की, नमबो फाइब की, नमबो फाइब पायार मैंने रखा है, रेजर ब्लेड फिफ्टिन को अगर इस laptop की बात करूँ, बैस्ट आफ और लाफ्ट्रीम के लिए, गेमिंग के लिए, वीडियो एक्टिंग के लिए, कोई भी हैवी सॉस्टर य मैंने रखा, मसी डबल सिक्स रेडार को अगर इस laptop की बात करूँ, यह laptop भी आपको बहुत तगड़ा देखने को मिल जाते हैं, इक बार आप इसको चाउड करना, आपको बहुत पसंद आने वाला RGB लाइटिंग के साथ आता है, इसमें भी आपको 16GB RAM भी मिल जागा, आपको अगरे देखने को मिल जाते हैं, आँगे बात करते हैं, नमबो थ्री की, नमबो थ्री पर यार मैंने रखिया डेल एलियन विर को, अगर इस laptop की बात करूँ, इसकी design, इसकी build quality बहुत रही है, और RGB lighting के साथ यह भी आपको देखने को मिल जागा, आपको full HD display मिल जाती है, उस की और जा सकते हो, नमबर टू एंड नमबो वान की बात करो, नमबर टू एंड नमबो वान पर यार मैंने रखिया है, Apple MacBook Pro and Apple MacBook 13, तो यार M1 चिपसेट के साथ तेखने को मिलेगी, इन 2021 में जो की बहुत तगड़ा Apple की और से ही आता है, तो भी अगर आपने ऐसा creator काम करना है as a developer काम करना है, आप Apple की और जा सकते हो, एंड इसकी display quality बहुत अगड़ी होती है, अगर आपने color grading करना है, photo editing करना है, animation करना है, graphic design करना है, जो कोई भी heavy software यूल करना है, आपके लिए best deal हो सकते है, बट gaming के लिए मैं आपको बिलकुल भी नहीं कहरा, तो यार अभी मैंने video editing के लिए, 4K video editing के लिए, जा last stream के लिए, एंड भी मैंने आपको दो laptop बताए, Apple के और से, जो कि M1 chipset के साथ देखने को मिलते है, बहुत अगड़ी होने वाली है, इन 2021 में आपको बहुत laptop मिलने वाले है, मैं आपको इन future भी बताता रहूंगा, जो भी मुझे पता जालेग अगर आपने purchase करने है, तो भी आप purchase भी कर सकते है, प्लस मैं आपको क्या देना जाता हूँ, अगर आपको 90,000 के वालाग त्यान साथ होने है, उस budget range में, अगर आप जाना जाते हैं, जा अगर आप जाना जाते हैं, आप वेट कर लेना, जून जुलाई मन्थ तो यार उस budget range में, तब तक आपको मिल जाएंगे वो laptop जो की आपको Ryzen 9 के साथ देखने को मिलेंगे, 3000 सीरीज ग्राफिक कार में आपको देखने को मिल जाएगी, जो की launch हो जेगा June and July में, तो यार अब भी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खरतम, अगर आपको में इडिवी चले हैं, वीडियो को लाइक करदना, कमेंट करदना, शेर करदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना, उनको भी कहतना की चैनल को गदे, सब्सक्राब वीडियो को करते, लाइक इन इंस्ता, ग्राम पे कले, फॉलो लिंक वगरा, यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखन मैं वो मेल जब उसको चाहर बोलेंगे मिलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ, तेंक्यू